Good morning class 6. Today we are going to start our exercise first B. First question is fill in each of the following boxes with the correct symbol greater or smaller. देखिए अब आपको सिंबल्स प्लेस करने हैं। देखिए यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन है, ये फिगर आपको दी हुई है। आप क्या कीजिए, सबसे पहले कंपैरिजन के लिए फिगर्स, जो भी फिगर आपको दी हुई है उनकी डिजिट्स को काउंट कर लीजिए। अगर आपकी जिस नंबर में डिजिट ज़्यादा होएँगी वो आपका बड़ा होगा। अब देखिए यहाँ पर one two three four five six seven, यहाँ पर सेवन डिजिट्स हैं और यहाँ पर one two three four five six six हैं। इट मीन्स सेवन डिजिट्स वाला नंबर बड़ा है। ठीक है, कंपैरिजन। सेकंड क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर हमारा one two three four five six seven, लेकिन यहाँ पर कितने डिजिट्स हैं, one two three four five six seven eight, यहाँ पर एट डिजिट्स हैं। इट मीन्स आपका बड़ा नंबर हो गया ये वाला। थर्ड क्वेश्चन देखिए, one two three four five six seven, one two three four five six seven. अब देखिए ये दोनों में ही सेवन सेवन है, तो कंपैरिजन डिजिट्स को काउंट करने पर नहीं होगा। अब देखिए हम क्या करते हैं, आगे से कंपैरिजन करना शुरू करते हैं। यहाँ पर भी थ्री है, यहाँ पर भी थ्री है, आगे बढ़ जाते हैं। यहाँ पर टू है, यहाँ पर टू है, कंपैरिजन नहीं होगा। लेकिन थर्ड नंबर देखिए फाइव एंड सिक्स, अब यहाँ पर सिक्स बड़ा है, आगे से देखना है कि कौन सा नंबर बड़ा आ रहा है। अगर आगे से देखने पर यहाँ पर सिक्स बड़ा आ रहा है तो इसीलिए ये नंबर छोटा हो गया और ये वाला बड़ा, तो आपका सिंबल इस तरीके से लग जाएगा। फोर्थ पार्ट देखिए, वन वन, तो ये कंपैरिजन पॉसिबल नहीं है। यहाँ पर ज़ीरो है सेकंड प्लेस पर, यहाँ पर वन है, इट मीन्स वन बड़ा है, वन बड़ा है तो यही नंबर हमारा बड़ा हो जाएगा। ठीक है बच्चों, तो फाइव और सिक्स पार्ट आप खुद से अटेम्प्ट कीजिएगा। Next question, arrange the following number in descending order. अब आपको डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना है, तो डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करने के लिए आपको क्या करना होता है, सबसे पहले सबसे बड़ा नंबर और फिर उससे छोटे नंबर की तरफ हम बढ़ते हैं, तो बड़े से छोटे की तरफ आपको जाना है। तो देखो ये जो फिगर आपको दी हुई है इसमें सबसे बड़ा नंबर है ये वाला, ठीक है। देन सेकंड प्लेस पर आ रहा है दिस वन, थर्ड पर ये, फोर्थ पर ये एंड फाइव पर ये। देखो सबसे छोटा ये इसलिए है क्योंकि इसमें डिजिट्स जो हैं वो बाकी सबसे कम हैं। देखो one two three four five six seven, यहाँ पर देखिए one two three four five six seven, इन दोनों में सेवन सेवन डिजिट्स हैं। लेकिन सेवन डिजिट्स में जब हमने कंपैरिजन किया तो यहाँ पर सेवन थर्टी फाइव तक दोनों सेम है, लेकिन फोर्थ नंबर पे यहाँ पर फोर है और यहाँ पर फाइव है। इट मीन्स फोर छोटा है, इसीलिए ये हमारा फिफ्थ प्लेस पर आ गया और ये हमारा फोर्थ प्लेस पर आ गया। बाकी के कंपैरिजन में ये फर्स्ट डिसाइड हो चुका है। अब आपको इन दोनों को ही देखना है खाली कि कौन सा नंबर थर्ड पर आएगा और कौन सा सेकंड प्लेस पर आएगा। तो देखो बच्चों, यहाँ पर सिक्स है और यहाँ पर क्या है, यहाँ पर है हमारा, यहाँ पे भी सिक्स है। सिक्स थर्टी फाइव तक सेम है दोनों, लेकिन यहाँ पर टू है और यहाँ पर वन है, तो it means to बड़ा है, इसीलिए ये सेकंड प्लेस पर आ गया, ये थर्ड प्लेस पर आ गया। Eighth question, ninth and tenth, ये बिल्कुल सेम तरीके से होने हैं। डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना है, आपको बड़े से छोटे की तरफ बढ़ना है। असेंडिंग ऑर्डर में देखिए, असेंडिंग ऑर्डर के अंदर छोटे से बड़े की तरफ हम बढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम सबसे छोटा नंबर ढूंढेंगे। देखो सबसे छोटा नंबर इलेवन पार्ट में ये है nine nine zero three five seven, इसमें सबसे कम डिजिट्स हैं तो ये सबसे छोटा हो गया। उसके बाद देखिए बच्चों, यहाँ पर भी अब बाकी सब में देखते हैं तो सेकंड प्लेस पर हमारा इसमें से और इसमें से ही एक आना है। अब देखो यहाँ पर नाइन है, यहाँ पर भी नाइन है, कंपैरिजन पॉसिबल नहीं है। यहाँ पर एट सेवन एट सेवन तक कंपैरिजन पॉसिबल नहीं है, लेकिन यहाँ पर देखिए यहाँ पर थ्री है और यहाँ पर क्या है, फोर है, तो इसका मतलब फोर बड़ा है और थ्री छोटा है, तो छोटा वाला हमने सेकंड को प्लेस कर दिया, यहाँ पर थर्ड आ गया। अब फोर्थ और फिफ्थ नंबर को कंपेयर करते हैं। यहाँ पर टू फोर सिक्स है, यहाँ पर भी टू फोर सिक्स है, इस तक कंपैरिजन नहीं कर पाए, लेकिन यहाँ पर वन और यहाँ पर टू है, इसीलिए वन वाला छोटा हो गया तो इसको हमने फोर्थ नंबर दे दिया और ये हमारा फिफ्थ हो गया। तो इस तरीके से बच्चों आपको असेंडिंग और डिसेंडिंग के क्वेश्चंस करने होते हैं। डिसेंडिंग में बड़े से छोटा और असेंडिंग में छोटे से बड़ा। और आप आगे से जो भी डिजिट्स हैं उनका कंपैरिजन शुरू करते हो, अगर वो सेम है तो फिर नेक्स्ट डिजिट को कंपेयर करते हो। जो छोटा होता है असेंडिंग में वो पहले आ जाता है और जो बड़ा है वो बाद में। डिसेंडिंग में जस्ट इसका रिवर्स, जो छोटा है वो बाद में और जो बड़ा है वो पहले। Okay students, bye.